नमस्कार दोस्तों, Radiography Simplified में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है practical demonstration of computed radiographic cassette. दोस्तों, ये सीआर cassette है। आज मैं आपको इसका प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाऊंगा। ये cassette का फ्रंट साइड है जो ट्यूब को फेस करता है। ये लो एटॉमिक नंबर का होता है ताकि ये मैक्सिमम रेडिएशन को पास करे। आजकल तो ये कार्बन फाइबर का बन रहा है जो काफ़ी लाइट वेट होता है और काफ़ी मजबूत भी होता है। ये cassette का बैक साइड है जिस पे लाइट की लाइनिंग होती है ताकि बैक स्कैटर्ड ना हो, और cassette के बैक में ही लॉकिंग सिस्टम होता है। जैसा कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे दो plastic के लॉक हैं जिसकी मदद से आप cassette को बहुत ही आसानी से बंद भी कर सकते हो और खोल भी सकते हो। ये cassette काफ़ी लाइट वेट होती है पर ये उतनी स्ट्रांग भी होती है क्योंकि ये कार्बन फाइबर की बनी होती है। आप देख सकते हैं इसमें किसी भी प्रकार के शार्प एजेस नहीं है। अगर किसी cassette में शार्प एजेस होते हैं तो उसकी वजह से पेशेंट को और रेडियोग्राफर दोनों को इंजरी के चांस बढ़ जाते हैं। चलिए अब मैं इस cassette को आपको खोल के दिखाता हूँ। बहुत ही आसान है, केवल इन लॉक को नीचे की तरफ पुल करना है और cassette खुल गई। इसके अंदर पीएसपी प्लेट होती है जो कोटेड होती है with europium activated barium fluorohalide. ये जो ब्लैक कलर की जो साइड है इसके अंदर बारकोड होते हैं पेशेंट आइडेंटिफिकेशन के लिए, और ये वाइट पार्ट है वो फ्रंट पार्ट होता है। जब भी हम पीएसपी प्लेट को सीआर cassette में प्लेस करें तो इस बात का ध्यान रखें कि जो इसका जो वाइट वाला पार्ट है वो फ्रंट साइड को फेस करे और जो ब्लैक वाला हिस्सा है वो बैक साइड को फेस करे, लाइक this. दोस्तों, सीआर cassette का इस्तेमाल हम वैसे ही करते हैं जैसे हम नॉर्मल कन्वेंशनल cassette का करते हैं, लेकिन डिफरेंस आता है इसकी प्रोसेसिंग में। जब हम सीआर cassette को एक्सपोज करते हैं तो उसके बाद हम इसको रीडर में डालते हैं, जहां पीएसपी प्लेट से इमेज को रीड किया जाता है और उसके बाद उसको आपके कंसोल में भेज दिया जाता है, जहां पे आप इमेज को अपने हिसाब से जितना आपको कंट्रास्ट चाहिए, जितना आपको ब्लैकनिंग चाहिए, उस हिसाब से आप उसको सेलेक्ट करके आप उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। बस यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. जय हिंद।